मेरा नाम है हार्दिक और आपका एक बार फिर स्वागत है farming with Hardik YouTube channel में। तो जैसा कि आपको पता ही है, बारिश शुरू हो गई है और बारिश की बूंदें हमारे पौधों के लिए वरदान बन के आई है। पर कई बार इन बारिश की बूंदों के साथ साथ काफ़ी सारे कीड़े भी आ जाते हैं जो हमारे लिए और साथ ही साथ हमारे पौधों के लिए भी काफ़ी नुकसानदायक होते हैं। तो आज की इस वीडियो में मैं आपको हर तरह के सॉल्यूशन बताने वाला हूँ जिससे आप अपने गार्डन से कीड़े मकोड़ों को दूर रख सकते हैं। मैं आपको पौधों द्वारा भी बताऊंगा कि पेड़ पौधे आपके कीड़े मकोड़ों को भी आपके घर से और आपके गार्डन से दूर रखेंगे। और साथ ही साथ कुछ ऐसे तरीके भी बताऊंगा ऑर्गेनिक जिनसे आप अपने पौधों से कीड़े मकोड़े को दूर रख सकते हैं, जो भी अपने घर के सामानों का इस्तेमाल करें। और अगर आप बारिश के टाइम gardening कर रहे हो तो सबसे ज़्यादा खतरा जिन चीज़ों का होता है वो है कीड़े मकोड़े। कई कीड़े मकोड़े आपके पौधों को नुकसान पहुंचाते हैं और कई आपके पेड़ों के अंदर ही घुस के उन्हें जब खतरा महसूस होता है तो आपके ऊपर हमला भी कर सकते हैं। इस समय पर जो सामान्य रूप से जो कीड़े मकोड़े आते हैं वो है मकड़ी, चींटियाँ, मच्छर, मक्खी, टिड्डे, बरसाती कीड़े, बरसाती स्नेल, सांप और बिच्छू इनमें प्रमुख है। कैसा होगा अगर मैं आपसे कहूँ कि आप पौधों द्वारा ही पौधों पर लगने वाले कीड़ों को भगा सकते हैं। और ये बात एकदम सच है कि आप अपनी बगिया में कुछ ऐसे पौधे ऐड करिए जिनसे आपके जो जहरीले कीड़े मकोड़े हैं वो आपकी बगिया से दूर रहेंगे। जहरीले कीड़े मकोड़े खासकर सांप, बिच्छू और छिपकली को तीक्ष्ण गंध वाले पौधे बिल्कुल भी पसंद नहीं होते। इसीलिए आप अपने गार्डन में लगाए पुदीना, तुलसी, नींबू, नागदोना जैसे तीक्ष्ण गंध वाले पौधे और साथ ही साथ कुछ विशेष गंध वाले पौधे भी लगाए जैसे स्नेक प्लांट, गेंदा, लेमन ग्रास और कैक्टस। पौधों की मदद से आप अपने गार्डन से घर के आंगन और साथ ही साथ अपनी घर की खिड़कियों में भी रखना चाहिए, क्योंकि इन्हीं जगहों पर ज़्यादातर कीड़े मकोड़े आते हैं। और कुछ ऐसे घरेलू उपाय जिनकी मदद से आप अपने पौधों से कीड़े मकोड़े को दूर रख सकते हैं वो है कि आपको टाइम टू टाइम अपने पौधे के ऊपर पानी का स्प्रे करता रहना है, क्योंकि जो आपका जो पौधे पर कीड़े लगते हैं वो ज़्यादातर पत्तियों से ही आपके पूरे पौधे में फैलते हैं। इसलिए आपको अपने पत्तियों में हमेशा लगातार पानी का स्प्रे करता रहना चाहिए। और टाइम टू टाइम पौधे की कटाई छटाई करना भी बहुत ज़्यादा जरूरी होता है, क्योंकि अगर आप कटाई छटाई नहीं करेंगे तो आपका पौधा ज़्यादा से ज़्यादा झाड़ बनेगा और उन झाड़ के अंदर कीड़े मकोड़े को छुपने के लिए ज़्यादा से ज़्यादा जगह मिले और आपके पौधों पर बिल्कुल भी कीड़े मकोड़े का अटैक ना हो, उसके लिए आप अपने पौधों पर एक सुरक्षा कवच भी बना सकते हैं। इस सुरक्षा कवच को बनाने के लिए आपको करना है, स्प्रे बोतल ले लेनी है और उसके अंदर नमक का पानी भर लेना है और नमक के पानी का आप अपने पौधे पर अच्छी तरीके से स्प्रे कर दीजिए और आपका पौधों का सुरक्षा कवच बन के तैयार है। और साथ ही साथ पौधों की सुरक्षा के लिए आप उसके ऊपर दालचीनी के पाउडर का भी स्प्रे कर सकते हैं और साथ ही साथ आप उसके ऊपर स्प्रे कर सकते हैं बेकिंग सोडा के पानी। काफ़ी बार ये भी देखा जाता है कि पौधे के ऊपर कीड़े ना लगकर आपके पौधे की जड़ों में लग जाते हैं और आपके पौधे की जड़ों को नीचे से खराब करने लगते हैं और आपको पता भी नहीं चलता। इसके उपाय के लिए सबसे पहले आपको क्या करना है, किसी खुरपी की मदद से आपको जो आपके गमले की मिट्टी है उसे अच्छे से ढीला कर लेना है और फिर लेना है एक कप पानी और एक कप पानी के अंदर आपको लगभग दो से तीन चम्मच नींबू का रस निकाल लेना है और फिर उसके अंदर कप के अंदर आपको लेना है और मिलाने के बाद आप अपने पौधे के अंदर इस पानी का स्प्रे डाल दीजिए। आपको सीधा मिट्टी में डालना है और फिर आपको अपने पौधों से की जो मिट्टी है उससे सारे कीड़े मकोड़े कुछ ही देर में भाग जाएंगे। और अगर आपका पौधा एक ऐसी सिचुएशन में है जहाँ वो पहले से ही ख़राब हो रहा है, उस पर पहले से ही काफ़ी सारे कीड़े हैं और वो आपका पौधा सड़ने लगा है, तो फिर आपको क्या करना है, जिस गमले में आपका पौधा लगा है आपको उसे निकालना है और पूरी मिट्टी अलग करनी है और फिर उस मिट्टी को कुछ दिनों तक धूप में सुखा के उसके अंदर अच्छे से हल्दी पाउडर मिला देना है। हल्दी पाउडर जो भी उसके अंदर फंगस फंगस आपकी मिट्टी के अंदर लगेगा उसे ख़त्म कर देना है और फिर आपके जो पौधे की जड़ें हैं उस पर भी आपको हल्दी पाउडर लगाना है और फिर आपको उसके मिट्टी वापस से गमले के अंदर भर के पौधा लगा देना है। और बारिश का टाइम रिपोर्टिंग करने के लिए बहुत भी बढ़िया है। और अगर आप रिपोर्टिंग करने का सही तरीका जानना चाहते हैं तो उस पर मेरे चैनल पर वीडियो पब्लिश है, वो उसका लिंक भी आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप वहां जाकर भी देख सकते हैं उस वीडियो। फिर आप हल्दी पाउडर का अच्छे से इस्तेमाल करके आप अपने पौधे को वापस से लगा दीजिए और पानी डाल दीजिए, आपका पौधा बहुत ही बेहतरीन ग्रोथ करेगा। लहसुन और प्याज का पानी भी कीड़ों की समस्या के लिए बहुत ही फायदेमंद साबित होता है। और इसे बनाने के लिए सबसे पहले आपको लेना है लहसुन की कुछ छोटी कलियां और प्याज के कुछ छोटे टुकड़े। फिर आपको लेना है दो कप पानी और दो कप पानी के अंदर ये सारी चीज़ें मिला के आपको उसे अच्छे से गर्म कर लेना है। गर्म करने के बाद आपको उसे ठंडा कर लेना है और ठंडा करने के बाद आपको इस पानी को अलग कर लेना है प्याज वगैरह से। और फिर इस प्याज वगैरह से अलग करने के बाद आपको इसके अंदर मिलाना है लिक्विड सोप या फिर आपको इसके अंदर मिलाना है मिर्च पाउडर। और इस कीटनाशक के अलावा अगर आपके पास घर पे गुलदाउदी का पौधा है तो फिर आपका एक साधारण और बड़ा आराम से एक कीटनाशक बनके तैयार हो जाएगा। कीटनाशक बनाने के लिए सबसे पहले आपको लेना है सूखे हुए गुलदाउदी के फूल और उनके साथ लेना है आपको चार गिलास पानी और चार गिलास पानी के अंदर आपको ये सूखे हुए फूल मिलाकर आपको उसे बीस मिनट तक उबालना है। फिर आपको इसे कर देना है ठंडा और ठंडा करने के बाद आप अपने पौधे पर इसे स्प्रे कर दीजिए। और अब आप कहोगे कि गुलदाउदी के फूल में ऐसा क्या होता है कि उससे इतना तगड़ा कीटनाशक बना सकता है, तो गुलदाउदी के फूलों में एक पायरेथिन नाम का केमिकल होता है जो कीड़े मकोड़े के तंत्रिका तंत्र पर सीधा जाके इफेक्ट करता है और आपके कीड़े मकोड़े वहां से चले जाते हैं। और इसको और ज़्यादा असरदार बनाने के लिए आप इसके अंदर नीम का तेल भी इसके अंदर मिला सकते हैं। और एक आखिरी आसान उपाय कीड़े मकोड़े को अपने पौधे से दूर भगाने का कि आप अपने पौधे पर नीम ऑयल का स्प्रे कर दीजिए। नीम ऑयल की तेज गंध से आपके पौधे से कीड़े भाग जाएंगे और इस नीम ऑयल का स्प्रे आप अपने घर के कोनों में भी कर सकते हैं जिससे वहाँ पे भी कीड़े नहीं आए। और हो सकता है कि आपके गार्डन में फिर भी कीड़े आए क्योंकि ये तो प्रकृति है, प्रकृति में तो सभी तरह के जीव आएंगे ही। फिर भी आप इन तरीक़ों का जिनका मैंने आपको बताया इनका इस्तेमाल करके आप अपने घर में के और अपने गार्डन में कीड़े मकोड़ों का नियंत्रित कर सकते हैं। अगर ये वीडियो आपको थोड़ा भी इन्फॉर्मेटिव लगा और आप फ्यूचर में ऐसे ही और भी कंटेंट देखना चाहते हो तो इस वीडियो को लाइक करिए और हमारे चैनल पर पहली बार आए और आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं करा तो फटाफट से इस चैनल को भी सब्सक्राइब कर दीजिए। I hope आपको आज का ये वीडियो पसंद आया हो।